खबर के साथ जो कुरुक्षेत्र से आ रही है। धर्मनगरी में दबंगों के हौसले बुलंद हैं। अमीन रोड पर रेस्टोरेंट के बाहर फायरिंग, फायरिंग के बाद बाइक पर हुए फरार। सीसीटीवी में कैद हुई वारदात की तस्वीरें। बदमाशों की तलाश में पुलिस जुट गई है। तो इस वक्त की बड़ी खबर से हम आपको रूबरू करा रहे हैं। कुरुक्षेत्र धर्मनगरी में दबंगों की दबंगई देखने को मिली है यहां पर, और किस तरह से इनके हौसले बुलंद हैं उसकी तस्वीरें जो है वो हम आपको दिखा रहे हैं। हमारे इस पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता भरत साबरी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। भरत साबरी, आ, क्या है पूरा मामला और किस वक्त ये फायरिंग हुई? भरत साबरी, आवाज मिल रही है? तो संपर्क टूट गया है भरत साबरी से। धर्मनगरी में धर्मनगरी में दबंगों के हौसले इस कदर बुलंद है कि वहां अमीन रोड पर रेस्टोरेंट के बाहर फायरिंग की गई। फायरिंग के बाद जो बदमाश थे वो बाइक पर फरार हो गए और इस दौरान सीसीटीवी में ये सारी तस्वीरें कैद हो गई। उधर पुलिस बदमाशों की तलाश में जुटी हुई है और ये तस्वीरें आप देख सकते हैं कि कैसे दोनों हाथों से ये फायरिंग कर रहा है बदमाश और उसके बाद ये वहां से फरार हो रहा है। तो बड़ी खबर कुरुक्षेत्र से आपको हम दिखा रहे हैं, जहां बदमाशों के हौसले इस कदर बुलंद हैं कि सरेआम फायरिंग की जाती है और उसके बाद फरार हो जाते हैं और पुलिस देखते रह जाती है। हालांकि अब पुलिस ये जरूर कह रही है कि बदमाशों की तलाश में वो जुट गई है। लगातार एक तरफ पुलिस की ओर से दावे किए जा रहे हैं कि अपराध में कमी आ रही है, तो दूसरी तरफ जो अपराधी हैं वो बेखौफ होते जा रहे हैं और इसकी तस्वीर अमीन रोड रेस्टोरेंट पर कुरुक्षेत्र में देखने को मिली, जब बदमाशों ने खुलेआम फायरिंग की। भरत साबरी हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़ चुके हैं। भरत, ये मामला कब का है और ये क्या इस बदमाश की पहचान हो पाई है?
देखिए, मैं बताना चाहूंगा ये पूरा मामला जो है ये रात के लगभग साढ़े आठ से नौ बजे के बीच की घटना बताई जा रही है। और देखिए, जहां ये फायरिंग हुई वो पूरा व्यस्तम इलाका शहर का जो है माना जाता है। और देखिए, बदमाश इतने बेखौफ थे कि पहले उन्होंने रेस्टोरेंट का जो मालिक था उसे एक पर्ची दी जिस पर लिखा था कि ये तो सिर्फ ट्रेलर है, पूरी पिक्चर इसके बाद दिखाएंगे। और उसके बाद एक बदमाश जो है वो सरेराह बिल्कुल खड़ा होकर, जो तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं कि दो लड़कियां रेस्टोरेंट से बाहर निकल रही हैं और वो उनके साथ खड़ा होकर धड़ाधड़ फायरिंग कर रहा है।
बिल्कुल।
तो बिल्कुल देखिए, और होटल मालिक जो है उनके अनुसार ये पूरा मामला जो है उन पर दबाव बनाने के लिए या फिरौती के लिए हो सकता है, पर पुलिस जो है अभी इस मामले की हर एंगल से जांच कर रही है कि ये पूरे का पूरा मामला आखिर है क्या और आखिर बदमाशों की इतनी हिम्मत कैसे हुई कि वो दोनों हाथों में पिस्टल लेकर सरेआम इस तरह से फायरिंग करके और चुपचाप निकल गए।
भरत, जिस तरह से ये जो पर्ची दिया उसमें कह रहा है कि अभी तो ये टेलर है, पिक्चर बाकी है, क्या ये एक तरह से इसके बारे में कोई जानकारी मिल पाई है? क्योंकि जिस तरह से ये आके यहाँ पे दबंगई दिखाया है उससे ये कहीं ऐसा तो नहीं है कि पुरानी रंजिश का कोई मामला हो?
देखिए, बिल्कुल हमने होटल मालिक से और पुलिस से ये जानने की कोशिश की कि कहीं इसमें कोई पुरानी रंजिश तो नहीं, तो होटल मालिक ने इस बात से साफ इनकार कर दिया है कि उनका किसी से कोई झगड़ा नहीं है। वो 20-25 साल से जो है इस बिजनेस में है और उनकी किसी से ना ही तो कोई दुश्मनी है, कोई झगड़ा है। और देखिए, पूरी होटल एसोसिएशन जो है कुरुक्षेत्र की, वो उनके समर्थन में उतरी है। उन्होंने कहा है कि वो, वो बार बार पुलिस से गुहार लगा चुके हैं कि यहाँ इस इलाके में गश्त बढ़ाई जाए, तो आप इस बात को मानकर चलिए कि कहीं ना कहीं यह दबाव बनाने का एक तरीका है। और बदमाश जो है जब वो पर्ची दे रहे हैं तो निश्चित रूप से वो होटल मालिक से कुछ ना कुछ डिमांड थी उनकी जो पूरी नहीं हो पाई। वो जांच के बाद सामने आएगा कि आखिर उन्होंने इस तरह से फायरिंग क्यों, क्यों की और ये पूरा मामला आखिर है क्या।
भरत, हम तस्वीरों में देख रहे हैं कि ये युवक आता है और दोनों हाथ से पिस्टल लेके फायरिंग कर रहा है। वहां पे एक दो बच्ची भी खड़ी हैं। अगर उस वक्त कोई हादसा होता तो फिर क्या होता? क्या पुलिस इन तक पहुंचने के लिए कार्रवाई कर रही है या सिर्फ आश्वासन दे रही है या टीमें कोई गठित की गई है?
देखिए, बिल्कुल जब ये पूरी घटना हुई उस समय देखिए होटल के अंदर लगभग 20 से 25 लोग जो थे वो मौजूद थे और गनीमत ये रही कि चार से पांच राउंड जो है वो फायर किए गए, पर गोली किसी को लगी नहीं। और अगर पुलिस की बात करें तो पुलिस का वही रटा रटाया जवाब है कि मामला, मामला जो है वो दर्ज कर लिया गया है और जांच शुरू है। देखिए, सीसीटीवी फुटेज के अंदर जो है युव, एक युवक का चेहरा साफ नजर आ रहा है और पुलिस दावा भी कर रही है कि जल्दी जो है आरोपी को काबू कर लिया जाएगा, पर फिलहाल जो है पुलिस के हाथ खाली है।
ठीक है भरत साबरी, आप इस खबर पर नजर बना के रखिए, हम आपसे अपडेट लेते रहेंगे। आप हमारे साथ जुड़े, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो बदमाश कुरुक्षेत्र में किस तरह बेखौफ हो रहे हैं उसकी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। और यहाँ सरेआम फायरिंग करके युवक फरार हो गया और पुलिस उसे ढूंढने का, गिरफ्तार करने का दावा कर रही है।